So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, हम बात करने वाले हैं आज भारतीय अर्थव्यवस्था और विकास के चैप्टर नंबर सेवन के रिगार्डिंग, जिसका नाम है Bharat me manav punji nirman. इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा के रिगार्डिंग वो कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट डेटा है जो आपको इस चैप्टर से लर्न करना है। इससे प्रीवियस में छः चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट डेटा आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरे भाई पहले आप उस वीडियो को ज़रूर देख के आइएगा। एक कॉपी बना लीजिए जिसमें मैं आपको chapter wise most important data बता रहा हूँ, और ये डेटा आपको आपके हाफ ईयरली, प्री बोर्ड और बोर्ड एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा जो है हेल्प करने वाला है। तो बिना बकवास के मुद्दे को शुरू करते हैं। Bharat me manav punji nirman का ये जो आपका चैप्टर है, सबसे पहला इसमें आपको ये ध्यान रखना है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भाई वो कौन सी पंचवर्षीय योजना है जिसने मानव पूंजी निर्माण पर बल दिया या मानव पूंजी निर्माण के महत्व को पहचाना, तो वो है आपका सातवीं पंचवर्षीय योजना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, रिपीटेड है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा आपको क्या ध्यान रखना है इस चैप्टर के अंदर, एजुकेशन सेक्टर पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। मतलब कि भारत की वर्तमान में साक्षरता दर कितनी है, 77.7% है 2022 के अकॉर्डिंगली, मतलब वो लोग जो पढ़ लिख सकते हैं। Bharat में अगर मेल की बात करें पुरुषों की, तो वो है 84.7%, वहीं अगर हम फीमेल की बात करते हैं तो वो है 70.3%। मतलब फीमेल की जो परसेंटेज है वो अभी भी मेल के कंपैरिजन में जो है वो कमी है। शहरी क्षेत्रों की अगर बात करें तो ये है 87.7% और ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो ये है 73.5%। मतलब ये कह सकते हो कि शहरी क्षेत्रों में अभी भी एजुकेशन की जो लिटरेसी जो रेट है वो ज़्यादा है और उसमें गांव में जो है वो कम है। इसका रीज़न भी आपसे पूछ सकता है कि भाई ऐसा क्यों है, तो सिंपल सी बात है कि स्कूल कॉलेजेस मोस्टली जो हैं वो आपका शहरों में ज़्यादा अवेलेबल है, गाँव में कम अवेलेबल है, ठीक है। सेवाओं का सामान्य स्तर पर वितरण जो है नहीं किया गया है। सेम ऐसे यहाँ पे भी पूछ सकता है कि पुरुषों की साक्षरता दर महिलाओं की साक्षरता दर से जो है वो ज़्यादा क्यों है। ये दोनों क्वेश्चन भी बन सकते हैं और आपसे डेटा भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब टोटल भारत की जो साक्षरता दर है वो 77.7% है। ये सारा डेटा आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल अपडेटेड डेटा है 2022 के अकॉर्डिंगली। अब यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि भारत के अंदर वो कौन सा राज्य है जो सबसे पढ़ा लिखा राज्य है, सबसे साक्षरता दर किस राज्य की सबसे ज़्यादा है, तो वो है केरल। केरल भारत का सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वाला राज्य है। इसकी साक्षरता दर जो है वो है 96.2%। ये बात आपको जो है ध्यान रखना है। और इंटरनेशनल लिटरेसी रेट जो है, लिटरेसी डे जो है ये 8 सितंबर को बनाया जाता है, ये भी आपको जो है ध्यान रखना है। साक्षरता का मतलब क्या होता है, वो लोग जो पढ़ लिख सकते हैं, ठीक है जी। इसमें मोस्टली मैंने आपको बोला एजुकेशन सेक्टर पे ही ध्यान देना है। अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं तो वैश्विक साक्षरता दर पूरे ओवरऑल वर्ल्ड की अगर हम बात करते हैं तो वो कितनी है, वो है 5%। और अगर हम बात करते हैं सबसे पढ़ा लिखा तो केर-, केरल है। अगर हम बात करते हैं कि सबसे कम पढ़ा लिखा कौन है, तो आंध्र प्रदेश Bharat का सबसे कम साक्षरता दर वाला जो है राज्य है। इसकी साक्षरता दर केवल कितनी है? 67.3%। सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा स्टेट कौन सा है? केरल। सबसे कम कौन सा है Bharat के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए। और Bharat की ओवरऑल साक्षरता दर कितनी है, मेल की कितनी है, फीमेल की कितनी है, ये सब बातें आपको जो है ध्यान रहनी चाहिए। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि किस स्टेट के अंदर मेल और फीमेल की अगर हम बात करते हैं तो वो कौन सा राज्य है जहाँ पे जो है आ, मेल की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा कम है, वो है राजस्थान। और फीमेल की अगर हम बात करें तो वो है बिहार। हाईएस्ट की बात करें तो वो है लक्षद्वीप और हाईएस्ट फीमेल की बात करें तो वो है केरल। ये बातें मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि manav punji nirman में बस साक्षरता दर के ऊपर ही एग्जाम के ऊपर क्वेश्चन आना है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है कि कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा है, कौन सा सबसे कम पढ़ा लिखा है, मेल सबसे ज़्यादा कहाँ पर हैं, फीमेल सबसे ज़्यादा कहाँ पर, साक्षरता दर किस राज्य में सबसे ज़्यादा मेल की ज़्यादा है, किस में सबसे कम है, ये सारी बातें आपको जो है ध्यान होनी चाहिए। उसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, चार ऑर्गेनाइजेशन है, चार से पांच, जिसके बारे में आपको जो है इनका नाम, इसके फुल फॉर्म और ये क्या काम करते हैं। जैसे कि सबसे पहले अगर हम बात करते हैं NCERT की, ये ये तो रिपीटेड है, फिक्स है एग्जाम के अंदर, ये सारे के सारे आ, इस चार में से एक गारंटीड है, आता ही आता है। NCERT का पूरा नाम क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। क्या काम करता है ये? ये जो है उच्चतर माध्यमिक स्तर का पाठ्य पुस्तकों की सामग्री का चयन करता है। यूजीसी की बात करें, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ये विश्वविद्यालयों के वित्त प्रदान का काम करता है। AICTE अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, ये तकनीकी और इंजीनियरिंग शिक्षा से संबंधित नियम और अधिनियम को लागू करता है। और ICMR, ये भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, ये स्वास्थ्य सेवा के लिए रूल एंड रेगुलेशन को लागू करता है। ICMR का पूरा नाम क्या है, AICTE का पूरा नाम क्या है, NCERT का पूरा नाम क्या है, यूजीसी का पूरा नाम क्या है, और ये चारों की चारों ऑर्गेनाइजेशन इनके पूरे के पूरे फुल फॉर्म और ये चारों के चारों क्या काम करते हैं, किस लिए स्टैब्लिश हुए हुए हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ये वन मार्क के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, घोल के आपको जो है पी जाना है। इसके अलावा एक चीज़ होती है सकल नामांकन अनुपात, आपको इसका अर्थ पता होना चाहिए और इसका सूत्र पता होना चाहिए कि इसको जो है किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। मतलब ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो इसको कहते हैं, मतलब कि लाइक, लाइक छः साल से लेकर चौदह साल के जो बच्चे हैं वो किस कौन सी क्लास में एडमिशन लेते हैं, तो कितने एडमिशन हुए कितने उम्र तक के, इसका फॉर्मूला बुक के अंदर लिखा हुआ है, इसका अर्थ और इसका सूत्र, ठीक है, ये दोनों आपको जो है ध्यान रखना है कि ये किस चीज़ को शो करता है और इसका क्या फॉर्मूला होता है, ठीक है।
उसके बाद है शिक्षा का अधिकार कब आया और ये क्या होता है। शिक्षा का अधिकार जो है ये 1 अप्रैल 2010 को जो है लागू किया गया था, जो कि 6 साल से लेके 14 साल की उम्र के बच्चों को क्या करता है, मुफ्त शिक्षा प्रदान करता है। इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट टू एजुकेशन इसको जो है कहते हैं। इसके अलावा भारत की एचडीआई में रैंक कितनी है, ये 131वीं रैंक है, नंबर आपको ध्यान रखना है। और H D I one eighty nine country के बेस पे बनाया जाता है, जिसमें भारत की जो रैंक है वो 131 है। ये सारा का सारा डेटा आपको जो है घोल कर पी जाना है। साक्षरता एजुकेशन सेक्टर पे यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है, इसको आप अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद का जो चैप्टर है निर्धनता, वो तो अभी आपका डिलीटेड ही है, तो फिर हम जो है अगला चैप्टर ग्रामीण विकास, उसके ऊपर हम जो है बात करने वाले हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि उनका भी कुछ कल्याण हो जाए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.